देख अभी से बसीना चुट रहा है अभी तो प्रेत निकट नहीं आवे वहाँ पसीने में से सुसू की बद्वू क्यों आ रही है तैस ने सुसू कर दी इसलिए बद्वू आ रही है यह वह चुलल दिखने में कितनी अच्छी है तुझे भूत नहीं प्यारी लग रही है ज्यादा तारीफ करेंगा तो बाहर निकल आएगी तो टीवी के अंदर है पिर साउंड इफेक्ट बाहर से क्यों आना खत्रे की घंटी बच गई अभी आके लटक जाएगा तो अपनी कॉफी घंटक कमला तुझ पे कर दिया अचेप के लिए जो आगेरी मेरा शोना बेटा गुड मॉर्निंग अब उतर जाहां ममा ममा नहीं आंटी अं आं अंटी घंटी तो और ये तो आंटी अरे मा तूम हो क्या अच्छी खासे नींद आ रही थी चिल्ला के जगा दिया अपने मुझे देख करिकला और यहां अरोगर को आने की जरुवत नहीं है कैला बात्रूम जा सकता हूं कि यही बात अचे नहीं लगती अच्छी को बताने की क्या जरूँ आज के बाद में अकेला ही बाथरूम जाओंगा सब को पता चलेगा मैं कितना जाबाज हूँ हाँ मेरे सामने डिंगे हाफने से कुछ नहीं होने वाला जा जा के दिखा हिनमत है तो अकेला और वहां जाके मुझे बच्चो वाली लोरी गानी को बद बोलना नहीं तो तुझे सिधा घुमा दूँगी आगी लोरी होगी फुस अब मैं खुदी गाऊंगा और खुदी सुसु करूँगा हा हौ HA दर लगे तो गानागा दर लगे तो गानागा दर लगे तो गानागा एसे गलए देखा! इसे कहते हैं सफल सुसू बिना घमंडी आउरत की मदद के एक मिनिट रुग्जा मैं अनृडर जा करे खुदी देखती हू है रुग्जा कितनी शक्की है पुलिस अलबो कौन है तू और इतनी राज को मेरे बातरूम में क्या कर रहा है माता जी मैं बातरूम का वाच्मन हूँ अकली साब ने मुझे नौकरी पर रखा है पाई लागो माता जी घर का वाच्मन तो सुना था बातरूम का पहली बार देख रही हूँ माता जी बातरूम का वाच्मन क्यों नहीं हो सकता पहले मैं पब्लिक टॉलेट का वाच्मन हुआ करता था एक बार किसी को सुसु करते हुए देख लिया तो नौकरी से निकाल दिया आप यकीन नहीं करेंगी के वो आदमी कौन था, वो हमारे साफ थे माताजी, आज से ये मेरा ATM, ATM मतलब, Anytime Mobile Watchman, राग हाव, दुनिया में तु भी कलोते इंसानों जे डिफरेंट डिफरेंट तरीके निकालते हो, तैंक यू, अब सो जा, ATM, जा डूटी कर, जी साफ, हमने कर दि Please take your seats, कोई बताएगा उस चैनल के वो कौन से प्रोग्राइम है, जिसकी वज़े से वो नंबर थ्री से नंबर वन पर आ गया माडम, औरतों की वियोशिप बढ़ाने के लिए, उन्होंने भगवान के चमतकारों के उपर जूटी मोटी कहानिया बनाई और इसी से उनको TRP मिल गई तो ये बात है, हम भी भगवान के चमतकारों पर आधारित उनसे भी ज्यादा सेंसेशनल कहानियों पर सीरिल क्यों नहीं बना सकते सुपर आइडिया माडम सुपर नहीं, फ्लॉप आइडिया है हाँ, गुड आइडिया ये देखे माडम, ये कुछ लोकेशन्स है, आपको हंडर्ड पसंद आएंगी ये सच मुछ डरावना है, इस कॉंसेप्ट के लिए परफेक्ट लोकेशन है विकास, लोकेशन बुक कर दो मैं शूट के लिए इस लोकेशन को बुक करवा दूँगा लोकेशन के पास ही रिजॉट है, हम बहार रह सकते हैं और कोई रिक्वाइमेंट हो तो बता देना शूर मैडम नंदिनी, तुम्हें और किसी चीज की ज़रुरत है एंकर और असिस्टेंस की तीम तो मैं पहले ही चुन चुकी हूँ बस एक अच्छे कैमरमेन की और जरूरत है बॉड मॉर्णिग माडम ओ, बॉड मॉर्णिग, तुम तो हमारे चैनल के ब्रेकिंग न्यूस से भी फास्ट हो इसलिए तो मेरे इते टी-आर-पी है गोड मॉर्णिग रागव हम इत नया प्रॉजजेक्ट शुरू करने वल रागव मैडम, बॉले ना, बॉले ना, मैडव हम इत नया सीरियल बना रहे है जिसमें भूत है, चुडएल है और हमें उसकी शूटिंग जल्दी शुरू करनी है, ये सीरियल हमें फिर से नंबर टू से नंबर वान पर ले आएगा, लेकर ये सब ये मुझे क्यों बता रही है, और उसके कैमरमेन तुम रहोगे, ये टायन मेरी दुपती रख को क्यों दभा रहे है, मैं नहीं कर सकता, मैं पिलिया, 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 विले कली मतलब, पतब जॉंडिश, जॉंदिस, जॉंडिस, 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 आज डланelf आक खुलते ही होमक्रघृ Anyone जूब अर बात्रूम पिला होमक्रा जॉल्स टियमक्रा शुर्प लोडब सो रिभा कि और द विल्कुल सही मैडम इस प्रजेक्ट की डिरेक्टर यह है क्या हां तो यह बाद आपने पहले क्यों नहीं बताई माडम तुम मेरी बात ही नहीं सुन रहे थे तुम मैं क्या करती है सुनने में थोड़ी प्रॉब्लम हो गई बहरापन भी जॉंडिस का एक साइड इफेक्ट होता है एक्सक्यूज में यह भी पीला हालो हां क्या सारे रिपोर्ट्स अच्छे मैडम अभी डॉक्टर का फोन आया था उसने कहा कि मेरा जॉंडिस क्यों और हो गया लेकिन फोन में तो रिंग बजी ही मैं मैडम वाइब्रेक्टर मोड पे रखा था फो एनिवे इस हो ममा लेकिन वह फॉस्ट है आप सेकेंड हो ममा मैं से कंड़ और वो तो से चने के ज्ढ़ पे चड़ाने के लिए बोले पयारी ममा हो सटी पूची है सर अच्छी मेरे कपड़ ठीक है न कपड़ों से तो असिस्टेंट कैमरामें लग रहें लेकिन मूचों से रावन मूच यह है पुजा अलो यह है श्वर्या यह दुनों लाइट्समें अर्विंद और आर्नल नमस्कार आर्नल किसी भी अंगल में नहीं लग वो क्या है न सर मां को लगता था कि वो जैसा नाम रखेंगी में बिलकुल वैसे बन जाओंगा इसलिए मेरा नम और नॉल रख दिया है व में मोच आगाई सारी यह मिस्टर मालिक हमारी M.D. के खास फैमली फ्रेंड यह टीवी इंडस्ट्री में बहुत बड़ी प्रोड्यूसर बनना चाहते हैं यह इस होरो सीरिल का प्रड़क्शन कंट्रोलर बनकर हमारे साथ चल रहे हैं अब अपना इंट्रोड़क्शन दीज ब्रेड्यूसर के सारे गुण है आपके अंदर गुद मॉनिंग मैडम मेरा नाम गीता है हलो आपकी M.D. मेरी फ्रेंड है उन्होंने मुझसे आपके चहरने के अरेंजमेंट करने के लिए कहा था यह यहां की कुक है नमस्कार खाना ठीक से बना लीती हो ना अरे यार इसी देखर तो मेरे दिल में भी कुछ-कुछ पकने लगा है मैडम आपके लिए मास्टर बेडरूम तयार है पूजा एश्वया आपके लिए वो लेफ बला रूम है कैमरमन सर आपके लिए यह रूम एरेंज किया है हम लोग लाइट मैन है तो क्या पुरी रात बीच पार ही सोएंगे ने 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 बेस्मेंट पे एक रूम खाली है तुम चाहो तो वहां सो सकते हो किसीने ठीक ही कहता हमारी कोई इज़त नहीं है चलो अरे वहां क्यों जा रहे हो मेरे कमरे में रह सकते हो एक मिनट साब सुनिए इनको बुराने की कैसोर हो थी मेरी समझ में नहीं आ रहा कभी तो समझा कर घर का साइस देखा है इतने बड़े घर में भूत मिलने के चांसे ज्यादा होते है यह दोनों कार्टून रहेंगे तो ह मुझे एमटी ने बताया था एक डॉक्टर भी आने वाले हैं वो मैं हूं लेकिन में भूल गहीं अभी कोई कमरा खाली नहीं है लाइट मैंन के कमरे में सोने वाले हैं आप चाहे तो बेस्मेंट में सो सकते हैं वहां एसी तो नहीं पर एक छोटा सा फैन जरून है तुम य देखो जो हो गया सो हो गया मैंने तुम्हें माफ कर दिया मैं उस कमरे में रह लूँगा सर वो एमटी का कमरा है अदे इस पगली को कोई समझाओ यार सर सर शांत हो जाए आप टेंशन मत लीजे गीता आप वो कमरा इन्हें दे दीजे ओके आप मैडम से बात कर लूँगी स अब वो कमरा आपका है थांक यू आप स्टेच्य बन के क्यों खड़ें अवे स्टेच्य बन के नहीं खड़ा हूँ इस बंगले को देखकर हवा निकल गई तुमने तो बताया था कि इस घर के आगे बीच है बीच आगे नहीं पीछे है वाव ये घर तो वागई बहुत अरावना है इसे देखकर व्यूवर्स के रोंग ते खड़े हो जाएंगी सुपर्ब सही का माडम जब हम बताएंगे कि ये घर भूतिया है तो सब यकीन कर अधा रागा वहां क्यों खड़े हो शॉट लेने की तैयारी करो वह एंगल देख रहा था ठीक है तुमने दो जाओ बंगलों के एक्स्टीरियर और इंटीरियर शॉट्स से शुरू करेंगे फिर बीच की तरफ जाएंगे पुजा रेड़ी एड़ी मैं एक्शन ग्रीवी हलो यह अचानक जैकी चैन की तरह क्यों फ्रेम में कूद गई है अब कोई कूंफूंफू कर रही है रागव उससे मैंने ऐसे एंट्री लेने के लिए कहा था अचा यह बात है चली टेक करते हैं एंकर मैडम कूदने से पहले मुझा इशारा कर दीजिए वरना फ्रेम से मीटला तुम ऐसे भी बहुत सुन्दर हो ज्यादा ओवर एक्टिंग मत करो आक्शन ग्रीन धीवी आज ये पता लगाने जा रहा है कि भूट सच में होते हैं या नहीं आज रात हम भूतों को बुला कर उनके साथ फेस टू फेस पाटी करेंगे यह तो भूतों को दावत द अधर के पीछे एक बीच पर रहता है नहीं रागव बेकार में क्यों टर रहे हो क्यों भूल जाते हो कि सीरिल की शूटिंग चल रही है स्क्रेप रागव मैं सीन में कुछ ज्यादा इंवॉल्व हो गया था चलिए ट्लिक करते हैं कंटिन्यू कंटिन्यू बचपन से एक वेट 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 पूजा दर्वाजा खोलते वक्त तुम्हारे चेहरे पर डर दिखना चाहिए हो कि रागव क्यामरा अंदर ले जाना जरूरी है क्या तू अंदर जाके शॉट लेकर आजाना मुझे लग रहे हैं थोड़ी क्या कहा तुम्हें नहीं मैं यह कह जाओ ना रागव उसे शूट करो यहाँ से पूल बैक करता हूँ अच्छा शॉट मिलेगा रागव चल्दी आओ ना मैडम आके दर्वाजा है खोलो उसे रागव शूट करो चलो प्रागव क्या कर रहे हो यह पेड के तनह से लटका हूँ आओ तुम्हीं पेड लग रही है अंधेरे में पेड जैसी लगी यह कैमरा पकड़ो तुमने तकलीफ क्यों कि सब लोग इधर आओ अश्वर्या तुम भी जी मैडम तुम्हें काम करो एक काला कप्र लो और उससे अपने आपको पूरी तरह धग दो वहां उस दिवार के पीछे जाना जैसे पूजा बोलना शुरू करेगी वैसे तुम टेजी से भागना ओके जैसे वह भागेगी तुम पीछे मुड़के देखोगी ऐसे रियाट करोगी जैसे तुमने भू देख लिया फुल होरर एलिमेंट और फिर देखना ओडियन्स की हवा निकल जाएगी चैनल की टी आर्पी उपर ग्यारंटी टी आर्पी उपर बढ़ेगी चलो ऐश्वर्या येस माडम पहले पूजा क करने के बाद ही वहां से गुजाना ओके ओके मैडम पूजा एक्शन आप यकीन करें या ना करें मुझे यहां की अर्जी मैडम एक हैड्रसर से एक्टिंग करवाएंगी तो यही हाल होगा रीटेक करकर के टाइम का सत्यानास होगा उसे पूजा के सामने से क्रॉस होना था और वो कैमरे के पीछे से घुम के आ रही है मैडम मैं तो अपनी जगा से हीले भी नहीं क्या बोल रही हो अगर तुम यहां हो तो वहां पीछे कौन था रागव इस कमरे में इतने सारे चमगादर थे शायद उनी में से कोई एक उस तरफ उड़कर गया होगा हां चमगादर अच्छा बैट अच्छा बैट था अश्वर्या गेट रेड़ी कैमरा कब का रोल हो रहा है पूचा टायलोग जैसा की आपने देखा दरवाजा खोलते हैं अश्वर्या को मेरे पीछे से कुई गुजरा मैंने अभी देखा पूचा फ्रीज सुपर रागव चलो रागव तुम अपना कैमरा यहां रखो पूचा तुम वहां खड़ी हो जाए रागव यह लो आंगल शॉट रहेगा एक तरफ मैं रेद गिराऊंगी और दूसरी तरफ पूचा खड़ी रहेंगे पोजिशन समझ रहे हो ना यह शॉट हम स्टार्टिंग टाइल्स के लिए यूज़ करेंगे इसे ओन ही रखना ओके तो क्या था नहीं नहीं अरे जरू कोई कुटा भागा होगा बीच पर इतना बड़ा कुटा का इसके बास हर बात का जवाब होता है कि अपके बास में अरा कि अरा बास हो घ्के बास हो अरे के बास हो इसे बास है अजय होगाओाओाओाओार फिकली है नगराचा जारा जाराचाओाओाओाओाओाओा प्रॉड़ाओाओाओाओाओाओाओाओाओ